नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार से आपके अपने यूट्यूब चैनल पाज जी हाँ दोस्तों आज की बड़ी खबरे मुखी समाचाना आप सभी लोगों के लिए लेकर किया है इसे एक वीडियो में आप तक पहुंचाएंगे इस दुनिया सकते में मोदी सरकार क्या कुछ हुआ है आज सुनवाई में CGI का चला है क्या डंडा जानिये आगे पूरी खबर सामिल की गई है वहीं लोग सभा के बाल राज्य सभा में भी एंडिये का संख्या बल घटा है इंडिया घढवंदन मजबूती से खड़ा है दोस्तों और भी बड़ी खबर आप तक पहुंचाएंगे दूसरी दब दोस्तों आप इमानते हैं इंडिया घढवंदन की ताकत ऐसे ही दिन पर दिन बढ़ती रहेगी और आने वाले चाल राजों के विधान सभा चुनाओं में इंडिया घढवंदन सरकार बनाएगा तो लाइक कीजेगा वीडियो को कमेंट बॉक्स में आप जरू लिख दीजेगा जय हिंद जय भारत यहां दोस्तों सुप्रीम कोट से ताजा बड़ी खबर निकल कि आ रही है बिग ब्रेकिंग निव्स सुप्रीम कोट के रवईये से सकते में मोदी सरकार सीजी आई डीवाई चंद चूर एक् काम किया गया अब सुप्रीम कोट ने 2014 के बाद से ऐसे सभी मामलों की पुनर समिच्छा की बात कही है जिन्हें स्पीकर ने मनी बिल बताकर लोग सभा में चर्चा से बचने का रास्ता निकाला कथित तौर पे अनुछिद 110 का दुरुप्योग किया गया आपको बताते चले मोदी सरकार चली जाती तो सुप्रीम कोट की इस समिच्छा का कोई मतलब नहीं होता लेकिन दोस्तों यहाँ पे मोदी सरकार को उनके काले कारणामों के लिए खासा डंडित करने का ये अपसर है आपको बताते चले पीमेले से लेकर तमाम यहाँ पे कई विवादित कानून है जो अभी सुप्रेम कोट में विचार दीन है मुख्य नहीदित का इन मौकों पर कह चुके हैं कि लोक्तंत की रच्छा के लिए वहततत पर है और सुनबाई करनी पड़ी तो दिन हो या रात वह सुनबाई करेंगे मुख्य नहीदित का ये बयान दोस्तों पुराना है ले 63 सांसदों का भारी नुक्सान हुआ एंडिये का अभी संख्यावल घटा है लेकिन लोग सभा के बास राज्य सभा से आ रही है खबार राज्य सभा में भाजपा के सदस्यों की संख्या घटी है बीजेपी के 86 और एंडिये के कुल 101 सदस्य ही है बिल्क का पास कराने में जादू यांकडे से काफी पीछे है ऐसे में बजट सत्य के दौरान आने वाले बिधैकों को राज्य सभा से पास करवाना मोदी सरकाय के लिए एक चुनौती होने वाली है बाजपा का राज्य सभा में बहुमत खत्म हुआ है एंडिये भी अल्पमत में आ गया है बजट सत बीते सनिवार को उपरी सदन से चार मनोनी सदस्यों के रिटार्मेंट के साथ ही इस समय राज्य सभा की 19 जगा खाली हो चुकी है यहां पर ये बड़ी ख़बर निकल की आई दोस्तों आगली अपडेट कीताब बढ़ते हैं दोस्तों सुवा मननम स्वामी जो बोट हमेशा तो बीजेपी को ही देते हैं लेकिन हमेशा मोधी सरकार पर हमलावा रहते हैं पूर्वर राज्य सभा सानसद हैं और इन्होंने आज नए अंदाज में प्रधान मंत्री मोधी पर जोवदार हमला वोला सोसल मीडिया प्लेट सुवा मननम स्वामी यही नहीं रुके उन्होंने कहा कि उपचुनाओं के नतीजों से पता चलता है कि बीजेपी हमेशा के लिए डूबने की तैयारी में है देख सकते हैं दोस्तों यहां पर बीजेपी के ही नेता सुवा मननम स्वामी ने अपनी ही पार्टी पर जोवदा जा रहा है बीजे पे के बते ही लोगों में जो विश्वास कमी आ रही है उसके लिए सीदे तोर पर प्रधान मंतरी मोधी को जिमेदार ठहराए है सुभर मन्हम स्वामी ने क्या आप भी सुभा मन्यम स्वामी की बातों से सहमत हैं दोस्तों या नहीं जरूर बताईए अपनी विराय कमेंट बॉक्स में इसी की साथ अगली अपडेट की और बढ़ते हैं दोस्तों ताजा बड़ी अपडेट आ रही हैं केदान नास से 228 किलो सुना गायब कर दिया गया और अब तक कोई जांच नहीं हुई दोस्तो अभी तक घोटा ले यहाँ पे अन्नी जगें पे होते रहते थे लेकिन अभी यहाँ पे केदान नास से 228 किलो सोना गाय भूनी की बड़ी ख़वा निकल की आई है आपको वताते चलें संकराचार अभी मुक्तेश्वानन ने इस पूरे मामने में जाच की मांग की है इसके साथ ही उन्होंने महाराष्ट के पूर्वसियम और सिब सेना उधभ उटके प्रमुक उधभ ठाकरे को लेकर भी बड़ी बात कही जी हाँ दोस्तों उधभ ठाकरे के साथ बिस्वास घात हुआ है जो बिस्वास घात करे वो हिंदू नहीं हो सकता है यह यहाँ पर संकराचार अभी मुक्तेश्वानन ने बड़ी बात कही है हाल ही में पधान मंत्री ने इन्हों से मुलाकात की थी और यहाँ पर इनका अश्रवाद भी लेने प्रधान मंत्री मोदी पहुचे थे उसके ठीक बाद इन्होंने यहाँ जवदर तरीके से उधभ ठाकरे को लेकर बड़ी बात कही उनका पच्छ रखा है और इस पर्ष्ट किया कि जो विश्वास कहत करे वो हिंदू नहीं हो सकता है यह बड़ी बात कही दोस्तों इसे के साथ अगली अपडेट के और बढ़ते हैं में बीजेपी को यूपी महाराष्ट समेत कई राज्यों में भारी नुकसान उठाना पड़ा है इस दोरान यूपी में जहां बीजेपी की सीठे लगवग आधे से भी कम हो गई वहीं महाराष्ट में भी यही हल रहा इसके अलावा देश के कई ऐसे राज्य है बीजेपी को नुकसान मिला है आपको बताते चलें केंद सासित पे देश चंडीगड यहां पे पहले बीजेपी सामसत था वहां भी बीजेपी का यहां पे बुरा हस्वर हुआ बीजेपी को चंडीगड में हार मिली और यहां से कॉंग्रेस के मनिस तिवारी ने जीत दरज की है दच्छिड में कॉंग्रेस पार्टी दिन पर दिन मजबूत होती जा रही है तिलंगारा में भारत राष्ट समीति यानी BRS के विधायक लगातार कॉंग्रेस में सामिल हो रहा है BRS पार्टी को एक और जटका 15 विधायक कॉंग्रेस पार्टी में सामिल हुए मुख्यमंत्री रेवंत रेड़ी के यहाँ पे नेतोत में कॉंग्रेस जवर्दास तरीके से आगे बढ़ रही है आपको बताते चलें BRS के सांसाद, MLC, MLA आप कॉंग्रेस की और अपना रुक कर रहे हैं आपको बताते चलें BIS ने कुल 119 विधान समय सीटों में 49 सीटों पाज जीत हांसिल की जबकि कॉंग्रेस ने 64 सीट जीत के सरकार बनाई थी लगवक 6 महा में 15 विधायक कॉंग्रेस में सामिल हो गए दोस्तों यूपी उक्चुनाओं में अब होगा दोस्तों बड़ा खेला खिले शादब बने BJP के गले की फांस भूपेंदर सिंग ने घेरा तो सपा प्रमुख ने भी दिया कड़ा यहाँ पे जवाब दोस्तों BJP लागातार इंडिया गठावनमन में फूट डालने का काम कर रही है बीटे दिन कार समिती की बैठे कुत्तर पदेश में BJP की हुई जहाँ पर BJP यूपी पदेश अध्यच भूपेंदर सिंग ने कहा कि कॉंग्रेस आपकी बोर्ट बैंक पर यानि समाजवादी पार्टी को तोड़ देगी जिस पर अखिले शादम ने पलट वार किया है आप सभी को बताते चलें अखिले शादम ने यहां पर जोड़ दस तरीके से पलट वार करते हुए कहा है कि आने वाली उपचुनाव में BJP का हाल और भी खराब होने वाला है दस सीटों पर दोस्त आज की हर एक बड़ी खबर आप तक पहुंचाई दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद